इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे रोम टी टेन के दोस्तों आज के होने वाले मैच नंबर टू के बारे में। दोस्तों आज का मैच नंबर टू RBMS और दोस्तों KEL team के बीच खेला जाएगा। यह मैच दोस्तों ध्यान रखिएगा दोपहर के दो बज के पैंतालीस मिनट से स्टार्ट होगा, ठीक ना दोस्तों। इस मैच के अकॉर्डिंग दोस्तों आपको इस वीडियो में ना स्मॉल लीग का भी मैंने अपना टीम शेयर किया है और देखो सिर्फ टीम नहीं शेयर किया है दोस्तों, जो मैंने अपने टीम में प्लेयर को रखा है ग्यारह प्लेयर को, मैंने क्यों उस ग्यारह प्लेयर को चूज किया है, आपको टोटल इन्फॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग मिलेगा, जिससे आपको समझने में एक तो बहुत अच्छा हेल्प होगा और यदि आप खुद से टीम बनाना चाहते हो तो वो भी आपको बहुत हेल्प करेगा कि जो मैंने ग्यारह प्लेयर को रखा है तो उसके जगह एक दो मैंने एक्स्ट्रा ऑप्शन भी दिया है कि टॉस के अकॉर्डिंग आप किस तरह से चेंजेस कर सकते हो। यदि RBMS की टीम बैटिंग फर्स्ट करती है तो आप किस प्लेयर को रख सकते हो, किस प्लेयर के साथ आप रिस्क ले सकते हो, क्योंकि देखो RBMS की टीम दोस्तों बीनो स्ट्रॉन्ग टीम है, इस टूर्नामेंट की सबसे स्ट्रॉन्ग टीम है, जिनके पास बैट्समैन बॉलर दोनों ही कमाल के। और KEL की टीम जो टीम है दोस्तों उतना मैं स्ट्रॉन्ग नहीं समझता हूँ एज़ कंपेयर टू RBMS, क्योंकि इनके पास बहुत अच्छे तगड़े बैट्समैन नहीं है। लेकिन RBMS की आपको मालूम है दोस्तों जब भी विन करती है नौ विकेट दस विकेट से मैच विन करती है। तो इस मैच में ना टॉस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, तो इसलिए मैं वीडियो पे मेन इस चीज़ पे फोकस बहुत किया हूँ कि आपको किसी प्लेयर को रखना है तो टॉस के आधार पे किस तरह से आप चेंजेस कर सकते हो, किस तरह से रिस्क ले सकते हो। तो आप लोग मैं रिकमेंड करूंगा इस मैच में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो दोस्तों वीडियो पूरा वॉच करना, कोई ऐसे कन्फ्यूजन हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और जो भी दोस्तों मैंने स्मॉली का अपना टीम शेयर किया है, ध्यान रखिएगा दोस्तों इस टीम का आप लोग स्क्रीनशॉट लेके कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिएगा। कोई प्लेयर यदि इस टीम से नहीं खेलता है तो प्लीज़ जो मैंने रोटेशन दिया है उस पर आप फोकस कर लेना, ठीक ना। और टेलीग्राम चैनल के साथ आप जुड़ सकते हैं दोस्तों, इस मैच के रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन होगा, कोई अपडेट होगा तो मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कॉमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। अब बात करें दोस्तों हम लोग RBMS और दोस्तों KEL के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे, तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से, जहां पे दोस्तों आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा आर जयवर्धना का, जो दोस्तों आपको ओपन बैटिंग करेंगे, नहीं तो मेनली बहुत हुआ तो दोस्तों आपको फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आएंगे। परफॉर्मेंस भाई का बैटिंग से बहुत अच्छा रहा है। लास्ट मैच यदि छोड़ दे उससे पहले भाई ने जितना भी मैच खेला है टूर्नामेंट में, सभी मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया और इस टूर्नामेंट में ऑलरेडी दो मैच ऐसा भी रहा है जिसमें इन्होंने 50 प्लस का स्कोर भी किया है। फिर नीचे आपको एस चौधरी का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों ध्यान होगा आपको स्टार्टिंग के मैचों में हम लोग एस चौधरी को टीम में नहीं रखते थे, लेकिन अब एस चौधरी का आप बोलोगे यार नहीं रखते थे तो फिर इसका सिलेक्शन इतना ज़्यादा क्यों हो गया, बताता हूँ।
लास्ट चार मैच से दोस्तों ना एस चौधरी सभी मैच में दो दो ओवर का बॉलिंग कर रहा है और भाई दो दो विकेट तीन तीन विकेट इस तरह से ले रहे हैं और हमेशा डेथ में बॉलिंग करने आ रहे हैं। स्पिन बॉलर है, यदि स्पिन बॉलर दोस्तों डेथ में बॉलिंग करने आता है तो आपको मालूम है एक तो वहाँ पे बैट्समैन अच्छे रहते नहीं है डेथ में, बहुत ज़्यादा विकेट गिर गया रहता है और स्पिन बॉलर को ऐसे भी कोई भी दोस्तों आगे बढ़ के ठोकना चाहता है और उसी में catch out stumping S Chaudhary को खूब सारा विकेट मिल रहा है। तो इसी वजह से राइट now दोस्तों एस चौधरी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गए, इसलिए इनका सिलेक्शन हाई है और लोग ले भी रहे हैं। फिर नीचे आपको दोस्तों ऑप्शन मिलेगा डी त्रियानुद्रा का, इनका भी दोस्तों परफॉर्मेंस यार काफ़ी अच्छा रहा है, ध्यान रखिएगा ऑलराउंडर प्लेयर है, आपको सभी मैच में दो दो ओवर का बॉलिंग भी कर रहे हैं और आपको मेनली तीन नंबर पे आके बैटिंग भी प्रोवाइड कर रहा है। देखो इनको आप ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन एक और चीज़ मैं कहना चाहूँगा, सामने जो टीम है ना वो है टीम दोस्तों RBMS की टीम, जिनका विकेट दोस्तों बहुत ही कम गिरता है सच बताऊँ तो। तो ऐसे में इनको एज अ बैट्समैन आप ट्रीट करना तो ज़्यादा आपके लिए एडवांटेज होगा, एज अ बॉलर आप ट्रीट नहीं करना, ठीक ना, क्योंकि सामने वाली टीम इतना ज़्यादा स्ट्रांग है, उनका विकेट गिरा ही नहीं तो फिर क्या होगा। तो इसलिए आप इन्हें टीम में रखना तो एज अ बैट्समैन रखना, प्लीज़ फोकस। अब बात करें हम लोग बैटिंग सेक्शन, तो दोस्तों बैटिंग सेक्शन में देखो यदि आई मरूफ खेलता है तो आप इसको लेके डायरेक्ट ऑलराउंडर सेक्शन में आप चले जाइएगा, ठीक ना, क्योंकि देखो आई मरूफ लास्ट मैच खेला नहीं था, इसलिए मे बी लोग इनको नहीं ले रहे हैं। लोग क्या कर रहे हैं, आर अहमद को ले रहे हैं, लेकिन आर अहमद दोस्तों बॉलिंग तो करता नहीं है, बैटिंग भाई इतना नीचे करने आता है तो इनको बैटिंग का भी देखो तो चांस मिलता नहीं है। और वही मैंने बोला मरूफ क्यों आप टीम में रख सकते हो, because यदि ये खेलेगा ना तो आपको दो ओवर का कंप्लीट पावर प्ले में बॉलिंग करके देगा, इसी वजह से तो मैं भी इनको टीम में रख रहा हूँ। यदि ये ना खेले तो फिर आप इनको रख लेना। नीचे और भी ऑप्शन देखिए, यदि आप ऐसे कोई प्लेटफॉर्म पे खेलते हो जहाँ पे तीन बैट्समैन रखना कंपलसरी होता है, वहाँ पे आप आई मरूफ, आर अहमद और नीचे से जो भी खेल जाए ना, जो भी खेल जाए, जिस पे आपका उंगली चला जाए आप उसको ले लेना, क्योंकि नीचे जितने भी ऑप्शन है दोस्तों कोई भी खास ऑप्शन नहीं है। हाँ, यदि कोई न्यू प्लेयर खेलता है जैसे दोस्तों ए डी सिल्वा, बहुत तगड़ा प्लेयर है दोस्तों, लेकिन प्रॉब्लम है कि अभी तक टूर्नामेंट में भाई ने खेला ही नहीं है। तो यदि ए डी सिल्वा खेले तो आप थर्ड ऑप्शन इनको रख लेना, क्योंकि ए डी सिल्वा यदि खेलेंगे तो टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे और रिसेंट मैचों में इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा है। तो कोई न्यू प्लेयर खेलेंगे तो ऐसे मैं आपको अपडेट कर दूंगा। मेनली दोस्तों आप ये ध्यान रखिएगा कि आई मरूफ खेलते हैं कि नहीं। अब बात करें हम लोग दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन, तो ऑलराउंडर सेक्शन में दोस्तों एस रिहान को आप लेके जाओ, ए अहमद आपके टीम में होने चाहिए, एन फ्रांडो आपके टीम में होने चाहिए। ये तीन प्लेयर को आपको किसी भी टीम से ड्रॉप नहीं करना है, चाहे दोस्तों आप दस टीम बना रहे हो या बीस टीम बना रहे हो, ये तीन प्लेयर आपके लिए सभी टीम में इंपॉर्टेंट है। अब बोलो यार मेरे को पहले ये बताओ क्यों इंपॉर्टेंट है, मैं बता रहा हूँ। देखो दोस्तों एस रिहान ओपन बैटिंग करने आएंगे और इस टूर्नामेंट के दोस्तों सबसे हाईएस्ट रन स्कोरर बैट्समैन है।
तो आप समझ लो इंपॉर्टेंट। कैप्टन बीसी भी आप कर लो, नो प्रॉब्लम। बैटिंग फर्स्ट में मैं ज़्यादा रिकमेंड करूंगा कैप्टन करने के लिए, बैटिंग सेकंड में कैप्टन मत करना क्योंकि ये बॉलिंग कर नहीं रहे रेगुलर सभी मैच में, और बैटिंग सेकंड में इनकी टीम को मान के चलो ज़्यादा स्कोर मिलता ही नहीं है चेस करने के लिए, तो आपको ज़्यादा स्कोर करेंगे नहीं। हाँ, ए अहमद को आप कैप्टन कर सकते हो because ये आपको दो ओवर सभी मैच में बॉलिंग कर रहा है और आपको ओपन बैटिंग करने आ रहे हैं एस रिहान के साथ, तो ए अहमद को कैप्टन कर सकते हो। एन फर्नांडो वाइस कैप्टन के लिए अच्छे पिक है, दो ओवर का आपको बॉलिंग भी प्रोवाइड करेंगे, साथ ही साथ आपको ओपन बैटिंग भी करने आते हैं। फिर नीचे आएगा एम अहमद। एम अहमद दोस्तों देखो इनका रिसेंट मैचों का ना परफॉर्मेंस थोड़ा सा ख़राब रहा है, लेकिन इस मैच में मेरे को लग रहा है कि आपको बेटर करके जा सकते हैं एम अहमद, तो इसी वजह से मैं एम अहमद को बैक कर रहा हूँ। लेकिन देखो एम अहमद की जगह आप अदर प्लेयर को ट्राई करना चाहते हो तो दोस्तों आप फ्री हो कर सकते हो। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको ए दुआन का ऑप्शन मिलेगा। बॉलिंग फर्स्ट में दोस्तों मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इनको टीम में रखना, यदि दोस्तों KL की टीम बॉलिंग फर्स्ट करती है। बॉलिंग सेकंड में आप ड्रॉप कर सकते हो, मैं बताता हूं रीजन। देखो दोस्तों बॉलिंग फर्स्ट में इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये डेथ में बॉलिंग करता है, ओवर नंबर एट और दोस्तों ओवर नंबर टेन। लेकिन बॉलिंग सेकंड में मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आप इन पर रिस्क ले सकते हो ड्रॉप करने का। मान के चलो दोस्तों ये मैच आठवां ओवर तक जाता ही नहीं है तो इनको बॉलिंग करने का चांस उतना मिलेगा ही नहीं, तो ध्यान रखिएगा ये वाला रोटेशन आपके लिए, ठीक ना। इसलिए मैं आपको ये जरूर क्लियर कर रहा हूं कि आपको किसी प्लेयर को रखना है तो क्यों रखना है, ड्रॉप करना है तो क्यों करना है, क्यों, जिससे आपको कॉम्बिनेशन जब आप खुद से बनाओगे तो वहाँ पे कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। नीचे दोस्तों टी खान का ऑप्शन मिलेगा। टी खान का दोस्तों देखो बैटिंग से तो कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है किसी भी मैच में, बॉलिंग से ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा है, लेकिन इस, इस मैच में यदि आप टी खान को रखो तो एज अ बॉलर ना रखे, एज अ बैट्समैन ट्राई करो। और एज अ बॉलर दोस्तों मैं अभी तो नहीं रख पाऊंगा क्योंकि, क्योंकि मैंने ऑलरेडी बताया दोस्तों आप KL के कोशिश करो ऑलराउंडर प्लेयर अपने टीम में मैक्सिमम रखने का, ना कि दोस्तों उनके बॉलर जो आपको सिर्फ बॉलिंग करके दे। आप उनके बैट्समैन को रख सकते हो, ऑलराउंडर को रख सकते हो, लेकिन बॉलर ज़्यादा मत रखो टीम में, आपको ये बेनिफिट करेगा। फिर नीचे और भी ऑप्शन देखें तो देखो दोस्तों कुछ खास ऑप्शन तो है नहीं, ठीक ना। यदि कोई न्यू प्लेयर खेलता है तो मैं उनका स्टैट्स दे दूंगा आपको। अब बात करें हम लोग बॉलिंग सेक्शन, तो दोस्तों देखो बॉलिंग सेक्शन में ए भुयान आप लेके जाओ, विकेट टेकर बॉलर है दोस्तों, दो दो ओवर का आपको सभी मैच में बॉलिंग करते हैं। फिर नीचे दोस्तों आपको आई मंदा का ऑप्शन मिलेगा, कंसीडर कर सकते हो दोस्तों एज अ बैट्समैन करना, क्योंकि ये बॉलिंग दोस्तों करते नहीं है, ठीक ना। एज अ बैट्समैन आप ट्राई कर सकते हो, ओपन बैटिंग करने आएंगे और ठीक ठाक परफॉर्मेंस किए हैं। बी हुसैन दोस्तों यदि खेलते हैं तो ध्यान रखना एक इंपॉर्टेंट पिक है, ठीक ना। बी हुसैन खेले तो आप इनको ड्रॉप करके इनको टीम में ट्राई कर सकते हो। बी हुसैन रेगुलर बॉलर है, दो दो ओवर का बॉलिंग करते हैं, लेकिन लास्ट कुछ मैच से खेल नहीं रहे हैं, इसी वजह से मैं अभी इनको टीम में नहीं रख रहा हूँ। आई सेमेन मात्र सत्रह परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन आपके लिए दोस्तों एक बढ़िया गेम चेंजर बॉलर बन सकता है, स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट में। RBMS की टीम दोस्तों बॉलिंग फर्स्ट करती है, प्लेयर मेरी टीम में रहेगा, ठीक ना, क्योंकि आपको दो ओवर बॉलिंग करके देगा और एक इनका सिलेक्शन कम है। अब इनके जगह आपको ट्राई करना हो ऑलराउंडर सेक्शन से, यदि KL की टीम बॉलिंग फर्स्ट करती है तो आप ए दुआन को रख लेना। ये वाला रोटेशन आप टॉस के अकॉर्डिंग कर सकते हो, जिस भी टीम का बॉलिंग फर्स्ट है उसके बॉलर को आप लेके जा सकते हो। अब बात दोस्तों चोट की वजह से लास्ट दो तीन मैच से बाहर चल रहे हैं। जो लास्ट मैच इन्होंने खेला था बॉलिंग करते टाइम में भी दोस्तों इनका हैमस्ट्रिंग में कुछ प्रॉब्लम था जिससे इनको मैच छोड़ के जाना पड़ा था। एच रिया दोस्तों खेले भी तो जीएल में ट्राई करना है, स्मॉल लीग में मत करना, क्योंकि यार बॉलिंग कर नहीं रहे रेगुलर सभी मैच में, और स्मॉल लीग में रख लोगे तो वो प्रॉब्लम कर जाएगा। जीएल में मैं एक प्लेयर का आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, एम सिद्दीकी। दोस्तों देखो एम सिद्दीकी का सिर्फ दस परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन आप जीएल में इस प्लेयर पे रिस्क ले सकते हो, क्योंकि भाई ने जितना भी मैच खेला है ना टूर्नामेंट में, विकेट कम मिला है, बहुत कम मिला है, लेकिन सभी मैच में बॉलिंग की है, सभी मैच में बॉलिंग की है। पता नहीं कैप्टन इनको बॉलिंग क्यों देता है, बट ध्यान रखना ग्रैंड लीग में आप चाहो तो इस प्लेयर पे आप रिस्क ले सकते हो। ओके दोस्तों, क्योंकि रेगुलर बॉलर है। अब बात करें इस मैच के रिगार्डिंग हम लोग कैप्टन बीसी ऑप्शन। कैप्टन दोस्तों मैं ए अहमद के साथ जाऊंगा। वाइस कैप्टन दोस्तों यदि RBMS की टीम बैटिंग फर्स्ट करे तो ए श्रेयान रखना, यदि दोस्तों बॉलिंग फर्स्ट करे तो आप इन फर्नांडो के साथ चले जाइएगा। ओके दोस्तों, अभी के लिए आप लोग इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए। टॉस के बाद कोई भी इस टीम में प्लेयर ना खेले तो जो मैंने आपको रोटेशन बताया प्लीज़ आज उस पर फोकस कीजिएगा, ठीक ना। और मैं खुद कोशिश करूंगा कि आपको फाइनल कॉम्बिनेशन टेलीग्राम पे अपडेट कर दूं, लेकिन थोड़ा सा दोस्तों ध्यान रखिएगा क्योंकि मेरा एग्जाम रहेगा, तो आप कोशिश कीजिएगा वीडियो को ध्यान में रख के ही जाने का, ठीक ना। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। तो फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.